हेलो एवरीवन, मैं Shubham Chaturvedi concept competitive classes Madan Mahal Jabalpur से आप सभी के लिए रीजनिंग के टॉपिक कैलेंडर का प्रैक्टिस सेशन लेकर आया हूं। इससे पहले हमने कैलेंडर के बेसिक कॉन्सेप्ट्स के कुल दो वीडियोस को अपलोड किया है, जिसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे मिल जाएगी। आप उन दोनों वीडियो को अच्छे से समझकर और उनके कॉन्सेप्ट को अच्छे से समझकर ही इस प्रैक्टिस सेशन को करें, तभी ये आपको बहुत इंटरेस्टिंग लगेगा। इस प्रैक्टिस सेशन में हम कुल दो वीडियोस आपके लिए अपलोड करेंगे, जिनमें कैलेंडर के बहुत ही बढ़िया और इंटरेस्टिंग क्वेश्चन रहेंगे। और आप यकीन मानिए कि इन दोनों प्रैक्टिस सेशन को करने के बाद आपको कैलेंडर का टॉपिक बहुत ही आसान लगेगा और एग्जाम में आप इससे स्कोर बहुत बढ़िया तरीके से कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं और देखते हैं कि क्वेश्चन नंबर वन में क्या बताया है। पी सप्ताह तथा क्यू दिनों में कुल कितने दिन होते हैं ये हमको निकालना है। मतलब सीधी सी बात है कि हमें पी हफ्ते और क्यू दिन है, पी हफ्ते और क्यू दिन है, हमको क्या करना है कि इसको दिन में कन्वर्ट करना है। अब सीधी सी बात है, यदि हम ध्यान से पी हफ्ते और क्यू दिन में देखें तो ये क्यू तो ऑलरेडी दिन में कन्वर्ट है। यदि मैं पी हफ्ते को दिन में कन्वर्ट कर देता हूं और उसमें इन क्यू दिनों को जोड़ देता हूं तो टोटल दिन मेरे निकल जाएंगे। अब एक हफ्ते में होते हैं सात दिन, तो पी हफ्ते में कितने होंगे, मल्टीप्लाई बाय सात, यानी कि कितना हो जाएगा आपका सेवन पी। अब ये हो गए आपके सेवन पी डेज और क्यू डेज और, यानी कि आपके टोटल डेज हो जाएंगे सेवन पी प्लस क्यू। तो हमारे इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा option number C. I hope ये आपको बहुत बढ़िया तरीके से समझ में आ गया होगा कि मैंने आपको क्या समझाया। अब आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर टू पे, जो कि क्वेश्चन नंबर वन से एकदम मिलता जुलता है। तो इस पे देख लेते हैं कि क्या करना है। एक्स सप्ताह तथा एक्स दिनों में कुल कितने दिन होते हैं। अब सीधी सी बात है, यहां पे हमको क्या करना है कि यहां पे हमको एक्स हफ्ते और एक्स दिन, इनको क्या करना है कि दिन में कन्वर्ट करना है। अब सीधी सी बात है कि एक हफ्ते में होते हैं सात दिन, तो एक्स हफ्ते में कितने होंगे, मल्टीप्लाई बाय सात, यानी कि ये हो जाएगा आपका सेवन एक्स, और एक्स दिन ऑलरेडी हैं तो एक्स यानी सेवन एक्स प्लस एक्स, हमारे टोटल डेज कितने हो जाएंगे एट एक्स। तो हमारे इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, और ये होगा हमारे इस क्वेश्चन का आंसर। तो आई होप आपको ये बहुत बढ़िया तरीके से समझ में आ गया होगा।
अब आते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री पे और इसको देखते हैं कि इसमें क्या है। जुलाई 2007 में पहला सोमवार किस तिथि को था? मतलब सीधी सी बात है कि यहाँ पे हमको जुलाई 2007 में पहला मंडे कब था ये निकालना है। अब सीधी सी बात है, जब भी आपको किसी भी पर्टिकुलर डे को निकालना हो तो इसका कॉन्सेप्ट मैंने आपको पार्ट टू में कैलेंडर के बताया था। अब यहाँ पे हमको सोमवार किस तारीख को पड़ेगा ये निकालने से पहले जुलाई 2007 इसकी पहली तारीख कितनी हो जाएगी आपकी एक जुलाई, एक जुलाई 2007। इस दिन कौन सा दिन पड़ा था सबसे पहले हम वो निकालते हैं। उसके बाद हम फिर निकाल सकते हैं कि पहला मंडे कब पड़ा था, पहला ट्यूसडे कब पड़ा था, पहला सैटरडे कब पड़ा था, हम सब निकाल सकते हैं। सबसे पहले हम जुलाई 2007 की पहली तारीख को देख लेते हैं कि कौन सा दिन पड़ रहा है। तो चलिए देखते हैं यहाँ पे हम। तो सीधी सी बात है, किसी भी तारीख का दिन निकालना हो तो मैंने आपको बताया उसका तरीका क्या है। सबसे पहले हमने तारीख ली, तारीख कितनी हो गई हमारी एक, तो ये हो गया। उसके बाद फिर जुलाई। अब मैंने आपको मंथ कोड बताए थे, मंथ कोड में बताया था मैंने आपको कि सिंपल ईयर के लिए जो मंथ कोड होते हैं वो कितने होते हैं, one double four zero two five zero three six one four six. अब जुलाई होता है सातवां महीना और इसका मंथ कोड हो जाएगा आपका जीरो प्लस। अब यहाँ पे बात करें हम टू थाउजेंड, टू थाउजेंड यानी कि सेंचुरी कोड। अब मैंने आपको बताया था कि 1800 का सेंचुरी कोड कितना होता है टू, 1900 का कितना होता है जीरो, 2000 का कितना होता है आपका सिक्स और 2100 का कितना होता है फोर। अब यहाँ पे 2000 है, 2000 का सेंचुरी कोड कितना हो जाएगा आपका सिक्स प्लस यहाँ पे लास्ट टू डिजिट ईयर की, तो ये हो गई आपकी seven plus last two digit divided by four, और इस पूरे को डिवाइड करना है आपको किससे, सात से। अब मैंने आपको कॉन्सेप्ट में बताया था कि सात को चार से डिवाइड करना है, या जब भी लास्ट टू डिजिट को चार से डिवाइड करना हो तो आपको केवल ये देखना है कि मैक्सिमम कितनी बार डिवाइड हो सकता है, डेसिमल में उसको सॉल्व नहीं करना है। अब यहाँ पे सात को चार से डिवाइड करूंगा तो ये केवल जाएगा आपका कितनी बार, एक बार। अब यहाँ पे यदि मैं इसको टोटल काउंट करूं तो एक और छः सात और सात चौदह और एक कितना हो जाएगा आपका पंद्रह और डिवाइडेड बाय सात। अब एक चीज आप याद रखिएगा, कभी भी आपको डे निकालना हो कैलेंडर में आपको केवल और केवल रिमाइंडर देखना है, समझे बात आप। यदि आपको डे निकालना है कैलेंडर में तो आपको केवल रिमाइंडर देखना है। और यदि मैं 15 को 7 से डिवाइड करता हूं तो 15 को 7 से डिवाइड करता हूं तो रिमाइंडर कितना बचेगा मेरा, सेवन टू ज़ा फोर्टीन, रिमाइंडर बचेगा वन। अब सीधी सी बात है, मैंने आपको इसके बाद बताया था डे के कोड, मैंने आपको बताया था कि सैटरडे का जो कोड होता है वो कितना होता है जीरो, संडे का कोड होता है आपका कितना वन, मंडे का होता है टू, ट्यूसडे का होता है थ्री, वेडनेसडे का होता है 4, थर्सडे का होता है 5 और सैटरडे का होता है 6। अब यहाँ पे हमारा रिमाइंडर 1 आया और देखिए 1 किसका कोड है, संडे का, यानी कि 1 जुलाई 2007 को कौन सा दिन था, संडे। अब हमको ने, हमको उनने पूछा है कि पहला मंडे कब था। अब ठीक है, ये पहली तारीख को पहला संडे था तो दूसरी तारीख को पहला मंडे होगा भाई, मतलब कि पहला मंडे कब हो जाएगा आपका, 2 तारीख को, 2 जुलाई को। तो आई होप आपको क्लियर होगा, 1 जुलाई को संडे तो सीधी सी बात है 2 जुलाई को मंडे, और ये महीने का पहला मंडे है भाई, तो ये हो गया। अब आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर 4 पे। तो क्वेश्चन नंबर 4 को देखते हैं कि क्या है। <clears throat> यदि आज मंगलवार है तो आज से 62 दिन बाद यानी कि 62 डेज बाद कौन सा दिन होगा। अब सीधी सी बात है, यहाँ पे हम इसको मंथ, इनको वीक में कन्वर्ट कर लेते हैं। तो 62 को यदि हम 7 से डिवाइड करते हैं, सेवन एट ज़ा फिफ्टी सिक्स और रिमाइंडर कितना बचेगा, 6। 7 से क्यों डिवाइड किया है, एक हफ्ते में कितने दिन होते हैं, 7। अब सीधी सी बात है कि यहाँ पे यदि हम देखते हैं तो ये 8 बार डिवाइड हुआ, यानी कि 8 वीक और कितने डे हो जाएंगे आपके, 6 डेज। अब सीधी सी बात है, याद रखिएगा मैंने आपको बताया आपको कैलेंडर में दिन निकालना है तो आपको केवल क्या देखना है, रिमाइंडर। अब एक चीज आप देखिए, उनने बोला है कि 62 डेज बाद कौन सा दिन होगा, मतलब कि फ्यूचर की बात कर रहे हैं। अब एक चीज आप याद रखिएगा कि जब भी फ्यूचर में आप जाएंगे तो जो रिमाइंडर होगा आपको उसको क्या करना है, प्लस। रिमाइंडर यानी कि ऑड डेज, ऑड डेज को आपको प्लस करना है फ्यूचर के लिए। और यदि आप पास्ट में जाएंगे तो जितने भी ऑड डेज होंगे उसको आपको क्या करना है, माइनस। मतलब सीधी बात है कि फ्यूचर के लिए आपको आगे बढ़ना है और पास्ट के लिए पीछे, तो यहाँ पे भी वही है। अब सीधी सी बात है, यहाँ पे यदि हम बात करें तो आज मंगलवार है तो इसके 62 दिन यानी 8 हफ्ते और 6 दिन के बाद कौन सा दिन होगा, 8 हफ्ते मतलब मंगलवार 8 बार रिपीट हो गया, 6 और दिन और, तो सीधी सी बात है मंगलवार से 6 दिन बढ़ा दो, बुधवार, गुरुवार, शुक्रवार, शनिवार, रविवार और सोमवार। तो ये हमारे इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। तो आई होप आपको क्लियर हो गया होगा कि मैंने क्या बताया। चलिए क्वेश्चन नंबर 5 को देखते हैं कि इसमें क्या कॉन्सेप्ट लगेगा। निम्नलिखित में से किस वर्ष का कैलेंडर 1989 के कैलेंडर के समान है, मतलब कि 1989 के समान कैलेंडर चाहिए। मतलब यहाँ पे हमको 2 ईयर का कैलेंडर जो है ये क्या होना चाहिए, सेम होना चाहिए। ठीक, 2 ईयर्स हैं तो उनका कैलेंडर सेम होना चाहिए। अब यदि 2 ईयर्स का कैलेंडर सेम है तो आपको उसके लिए 3 कॉन्सेप्ट अच्छे से समझना चाहिए, जिससे ये चीज़ आपको बहुत आसान लगेगी। तो 3 कॉन्सेप्ट क्या बता रहा हूं मैं। पहला कॉन्सेप्ट आपका ये है कि यदि आप सिंपल ईयर का कैलेंडर सेम निकालना चाह रहे हैं तो जो कैलेंडर सेम आएगा जिसका वो ईयर भी क्या होगा, सिंपल।
मतलब यदि आप सिंपल ईयर का सेम कैलेंडर निकाल रहे हैं तो आंसर भी सिंपल ईयर आएगा, और यदि आप लीप ईयर का सेम कैलेंडर निकाल रहे हैं तो आंसर भी आपका लीप ईयर में होगा। तो आई होप आपको क्लियर हुआ होगा कि मैंने क्या बताया। जैसे उदाहरण के तौर पे देखिए आप, आपको 1989 का सेम कैलेंडर निकालना है। अब 1989 सिंपल ईयर है तो इसका जो सेम कैलेंडर निकलेगा वो भी आपका सिंपल ईयर निकलेगा। अब यदि मैं ऑप्शन में देखूं तो ऑप्शन नंबर ए 1992 जो कि लीप ईयर है, अब 1989 सिंपल ईयर है तो इसका सेम कैलेंडर भी सिंपल ईयर आएगा, इसलिए 92 तो लीप ईयर नहीं होगा। ऐसे ही 1996 ऑप्शन नंबर डी ये भी लीप ईयर है तो ये भी हमारा आंसर नहीं हो सकता, क्योंकि ये तो आपका सिंपल ईयर है और यहाँ पे ये लीप ईयर है। तो सीधी सी बात है, सिंपल ईयर का सेम कैलेंडर निकालना है तो आंसर सिंपल ईयर होगा और लीप ईयर का सेम कैलेंडर निकालना है तो आंसर भी लीप ईयर होगा। अब यहाँ पे हमारे पास दो ऑप्शन बचे, ऑप्शन नंबर बी 1994 और ऑप्शन नंबर सी 1995। अब सेकेंड रूल बताता हूं आपको, तो ध्यान से समझिएगा। यदि दो ईयर्स का कैलेंडर सेम है तो उनकी पहली तारीख यानी कि 1 जनवरी का जो दिन होगा वो भी क्या होगा, आपका सेम होगा। अब यदि दो सिम-, दो आपके ईयर्स का कैलेंडर सेम है तो उनकी एक तारीख का कैलेंडर भी सेम होगा। और थर्ड कंडीशन मैंने आपको बताई, आपको भी पता है कि एक साल में एक दिन एक्स्ट्रा बढ़ता है, उसे हम बोलते हैं ऑड डेज। तो इन दो, यदि दो ईयर्स का कैलेंडर सेम है तो उन दोनों ईयर्स के बीच पड़ने वाले जो ऑड डेज होंगे वो आपके 7 से डिवाइड होंगे। तो आई होप आपको क्लियर हुआ होगा कि मैंने क्या बताया। आपको तीन रूल बताए। पहला रूल कि सिंपल ईयर का सिंपल ईयर का सेम कैलेंडर सिंपल ईयर रहेगा और लीप ईयर का सेम कैलेंडर लीप ईयर रहेगा। सेकंड कि इनकी 1 जनवरी का जो दिन रहेगा वो सेम रहेगा। और थर्ड, इन यदि दो साल का कैलेंडर सेम है तो उनके बीच पड़ने वाले ऑड डेज 7 से डिवाइड होंगे। यदि ऑड डेज 7 से डिवाइड नहीं होते हैं तो वो आपका फिर कैलेंडर सेम नहीं है। अब यहाँ पे जैसे 1989 से हम 94 पे आते हैं। अब देखिए आप 1989 से 94 पे आते हैं तो यदि यहाँ पे मैं ऑप्शन बी को सॉल्व करता हूं तो ध्यान से देखिएगा, 89 से 94 यानी कि 5 साल आगे आए तो 5 साल आगे आए तो 5 ऑड डे पड़ेंगे। क्यों? एक साल में एक दिन एक्स्ट्रा बढ़ता है तो 5 साल में 5 दिन। अब ध्यान से आप देखें कि यहाँ पे इनके बीच में लीप ईयर कितने हैं, तो यहाँ पे आप देखें तो 1989 से 94 में लीप ईयर पड़ेगा एक 1992। अब 1992 पूरा क्रॉस हुआ है, मतलब कि इसकी 29 फरवरी भी क्रॉस हुई है। अब इसकी 29 फेब भी क्रॉस हुई है, मतलब कि वो एक एक्स्ट्रा दिन भी क्रॉस हुआ है, तो एक दिन वो यानी कि इन दोनों के बीच में जो टोटल ऑड डेज पड़ेंगे वो कितने पड़ेंगे, 6। अब मैंने आपको बताया कि यदि कैलेंडर सेम है तो ऑड डेज जो है वो 7 से डिवाइड होने चाहिए। अब यहाँ पे ये हो नहीं रहे हैं, मतलब कि ऑप्शन नंबर बी भी हमारा क्या हो गया, गलत। अब आपको भी पता है कि तीन ऑप्शन, चार ऑप्शन है, तीन ऑप्शन कैंसिल हो गए, तो बचा हुआ जो ऑप्शन होता है वो हमारा क्या होता है, आंसर। तो चलिए यहाँ पे ऑप्शन नंबर सी को एक बार चेक भी कर लेते हैं हम। तो ऑप्शन नंबर सी को चेक करते हैं, 1989 से 1995, मतलब 6 साल है तो 6 दिन बढ़ेंगे, तो ये हो गया आपका प्लस। अब इनके बीच में कितना लीप ईयर पड़ा, केवल एक ही लीप ईयर पड़ा है 1992। अब 92 पूरा क्रॉस हुआ, इसकी 29 फरवरी भी क्रॉस हुई है, मतलब उसका एक दिन और, तो 6 दिन ये, एक दिन ये, मतलब कि टोटल ऑड डेज कितने हो गए, 7, और ये 7 से डिवाइड हो रहे हैं, इसलिए हमारा आंसर क्या हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर सी 1995। तो I hope आपको ये बहुत बढ़िया तरीके से कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया होगा कि मैंने आपको क्या समझाया। अब इसी से मिलता जुलता क्वेश्चन एक और देख लेते हैं हम। तो यहाँ पे आते हैं क्वेश्चन नंबर 6 में, निम्नलिखित में से किस साल का कैलेंडर, किस वर्ष का कैलेंडर वर्ष 2003 के कैलेंडर जैसा है। अब यहाँ पे यदि मैं बात करूं, रोल नंबर 1 लगाता हूं, 2003 नॉर्मल सिंपल ईयर है। अब 2003 सिंपल ईयर है तो जो हमारा सेम कैलेंडर होगा वो भी सिंपल ईयर होगा। अब ऑप्शन में देखें तो ऑप्शन सी आपको लीप ईयर दिख रहा है, तो ये तो होगा नहीं भाई। अब उसके बाद सेकेंड चीज हम देखते हैं कि यहाँ पे हम इनके सीधे ऑड डेज को काउंट करते हैं। जैसे ऑप्शन नंबर ए को चेक करें हम, ऑप्शन नंबर ए को चेक करें तो 2003 से 2009 पे आए हम। अब 2003 से 2009 में आए, मतलब कि 6 साल बढ़े। अब 6 साल में 6 दिन बढ़ गए, तो ये हो गया आपका 6 दिन प्लस। अब यहाँ पे हम बात करते हैं कि इन 6 साल में कितने लीप ईयर आए। तो देखिए 2003 से 2009 में आएंगे तो जो लीप ईयर आएंगे, एक आ जाएगा आपका 2004 और एक आएगा आपका 2008। दो लीप ईयर आए भाई। अब दो लीप ईयर आए और ये लीप ईयर पूरा क्रॉस हुए, मतलब कि इनकी 29 फरवरी भी क्रॉस हुई, तो यहाँ पे दो एक्स्ट्रा दिन और, यानी कि 6 दिन और 2 दिन। यहाँ पे कितने ऑड डेज हैं टोटल, 8। अब मैंने आपको बताया कि जो ऑड डेज हैं वो 7 से डिवाइड होना चाहिए, यहाँ पे ये तो हो नहीं रहा, इसलिए ऑप्शन नंबर ए भी क्या हो गया हमारा गलत। अब ऑप्शन बी को चेक करते हैं कि ऑप्शन बी में देखें तो देखिए 2009 तक हमारे 8 ऑड डेज पड़े, 8 ऑड डेज पड़े। अब 2010, 2009 से 2010 एक साल और बढ़ गया। अब एक साल बढ़ गया तो एक दिन और बढ़ जाएगा, तो 8 ऑड डेज थे, एक दिन और बढ़ गया, मतलब कि 2010 तक कितने ऑड डेज हो गए भाई, 9।
अब यहाँ पे सीधी सी बात है, 9 भी 7 से डिवाइड हो नहीं रहा है, इसलिए हमारा 2010 भी गलत हो गया। अब चार ऑप्शन से तीन ऑप्शन गलत हो गए तो हमारा आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी। चलिए उसको चेक भी कर लेते हैं। तो चेक करते हैं हम, तो 2000 ऑप्शन नंबर डी को चेक करते हैं हम। 2003 से 2014 में आते हैं, 3 टू 14 11 साल बढ़े तो 11 साल में 11 दिन भी बढ़ गए, ये हो गया प्लस। अब 2003 से 2014 तक कितने लीप ईयर पड़ेंगे यदि हम इसके बारे में बात करें तो देखिए 3 टू 14 सबसे पहले एक ईयर लीप ईयर पड़ेगा 2004, दूसरा लीप ईयर पड़ेगा 2008 और तीसरा लीप ईयर पड़ेगा 2012। मतलब कि तीन लीप ईयर पड़े। अब तीन लीप ईयर बढ़े तो इनके तीन एक्स्ट्रा दिन और ऐड करने पड़ेंगे, तो ये तीन दिन, तो ये टोटल कितने दिन हो गए आपके, 14 दिन हो गए। अब 7 से डिवाइड हो रहा है, इसका मतलब कि हमारे इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा आपका 2014। तो आई होप आपको ये समझ में आ गया होगा कि मैंने क्या समझाया। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ऐसा एग्जाम में आता है और आपको बहुत ही आसानी से ये बिना पेन चलाए बन जाएगा। तो आई होप आपको बहुत बढ़िया तरीके से ये क्लियर हो गया होगा। अब आते हैं हम क्वेश्चन नंबर सेवन पे। तो क्वेश्चन नंबर सेवन को देखते हैं कि इस पे क्या है। मार्च 2011 में किस दिन मंगलवार था? अब 2011 मार्च में हमको देखना है कि किस दिन मंगलवार था। तो मैंने आपको बताया कि जब भी ऐसी कंडीशन रहती है, एक क्वेश्चन हम पहले कर चुके हैं तो उस पर मैंने आपको बताया कि आप कुछ नहीं करें, सबसे पहले क्या करें कि एक तारीख उस महीने की निकाल लें। तो चलिए हम 1 मार्च 2011 को कौन सा दिन था हम वो निकालते हैं। तो चलिए सबसे पहले देखते हैं हम 1 मार्च 2011 को कौन सा दिन था। तो यहाँ पे यदि हम बात करें 1 मार्च 2011 में, तो सबसे पहले तारीख कितनी हो गई 1, तो ये हो गया 1 प्लस मार्च, मार्च तीसरा महीना है हमारे कोड के अकॉर्डिंग 144, तो मार्च का कोड हो गया आपका 4 प्लस उसके बाद 2000, 2000 का सेंचुरी कोड 6 प्लस लास्ट टू डिजिट कितनी हो गई आपकी 11 plus last two digit divided by 4 और पूरे को डिवाइड करेंगे हम किससे, 7 से। अब यहाँ पे सीधी सी बात है कि 4 से 11 को डिवाइड किया तो ये कितनी बार जाएगा आपका, कितनी बार जाएगा मैक्सिमम 2 बार, तो ये हो गया। अब यहाँ पे देखें आप तो 1 और 4 5 और 6 11, 11 11 22 और 2 कितना हो जाएगा आपका 24, और 24 को 7 से डिवाइड करेंगे तो जो आपका रिमाइंडर आएगा वो कितना आ जाएगा 3। अब रिमाइंडर 3 आया तो अब सीधी सी बात है, मैंने आपको कोड बताए थे, मैंने आपको बताया था कि सैटरडे का कोड क्या होता है 0, उसके बाद मैंने आपको बताया था कि संडे का जो कोड होगा वो कितना हो जाएगा 1, मंडे का कोड हो जाएगा आपका 2 और ट्यूसडे का कोड हो जाएगा आपका 3। अब रिमाइंडर 3 आया तो हमारा इस दिन ट्यूसडे था, यानी कि 1 मार्च 2011 इस दिन क्या था, ट्यूसडे था। अब आप बात समझे तो आपको उन्होंने क्या बोला, आपको उनने बोला है कि इसमें से किस तारीख को ट्यूसडे था, वो आपसे ये पूछ रहा है। आपको ऑप्शन में बोला है 2 मार्च, उसके अलावा 7 मार्च, 15 मार्च और 30 मार्च। अब सीधी सी बात देखिए, 1 मार्च को ट्यूसडे था, अब इससे 7 दिन बाद यानी कि 8 मार्च को फिर ट्यूसडे रहेगा, उसके बाद फिर इससे 7 दिन बाद यानी कि 15 मार्च को फिर ट्यूसडे रहेगा, उसके बाद फिर 7 दिन बाद यानी कि 22 मार्च को भी ट्यूसडे रहेगा और उसके बाद फिर 7 दिन बाद यानी कि 29 मार्च को भी ट्यूसडे रहेगा। मतलब इस महीने जो 5 ट्यूसडे पड़े हैं वो पड़ेंगे 1 मार्च, 8 मार्च, 15 मार्च, 22 मार्च और 29 मार्च। अब ऑप्शन में देखें तो ऑप्शन में आपको 15 मार्च दिख रहा है, तो हमारे इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा 15 मार्च। आई होप आपको क्वेश्चन क्लियर हो गया होगा कि क्या था। बहुत बढ़िया क्वेश्चन था, बहुत बढ़िया तरीके से हमने इसको आसानी से कर लिया। अब आते हैं क्वेश्चन नंबर 8 पे और इसको देखते हैं कि इसमें क्या कॉन्सेप्ट है। यदि 5 जून 2007 को मंगलवार था तो 5 जून 2006 को कौन सा दिन था। अब जो आपको गिवन है उसको यदि मैं लिखूं तो 5 जून 2007 इस दिन कौन सा दिन आपको बताया है, ट्यूसडे। और उसके बाद उनने आपसे बोला है कि 5 जून 2006 यानी कि एक साल पहले कौन सा दिन था। अब देखिए 2007 से 2006 पे आए, एक साल पीछे गए तो एक दिन कम हो जाएगा। अब एक दिन कम होगा और कोई भी लीप ईयर ना तो 2007 है और ना ही 6 है। अब सीधी सी बात है, एक साल पीछे गए तो एक दिन कम हो जाएगा, तो ट्यूसडे से एक दिन कम यानी कि पीछे, तो ट्यूसडे से एक दिन पीछे जाएंगे हम, तो सीधी सी बात है यहाँ पे ट्यूसडे से एक दिन पीछे तो हमारा आंसर होगा मंडे। मतलब कि 5 जून 2006 को कौन सा दिन था, मंडे। तो हमारे इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। याद रखिएगा कि इसमें कंडीशनल क्वेश्चन है ये। 5 जून 2007 को जरूरी नहीं कि मंगलवार है, उनने कंडीशन दी कि यदि 5 जून 2007 को मंगलवार था तो 5 जून 2006 को कौन सा दिन होगा। अब यहाँ पे आप ये ना करने लगे कि आप 5 जून 2006 का दिन निकालने लगे। यदि वो आपसे डायरेक्ट बोलता है बिना किसी हिंट के कि इस तारीख को कौन सा दिन था, तो आपको वो कोडिंग से सॉल्व करना है। लेकिन यदि कंडीशन से देता है वो, तो आपको फिर उस कंडीशन के को ही सच मान के सॉल्व करना है। अब जरूरी नहीं कि 5 जून 2007 को मंगलवार ही हो। तो आई होप आपको ये क्लियर हो गया होगा कि मैंने क्या समझाया। अब आते हैं क्वेश्चन नंबर 9 पे। तो क्वेश्चन नंबर 9 को देखते हैं कि क्या है। तो 5 मार्च 2012 को सोमवार था, तो 5 नवंबर 2012 को कौन सा दिन था। मतलब कि देखिए 2012 तो लीप ईयर है, लेकिन यहाँ पे बात हो रही है 5 मार्च की। अब 5 मार्च जो कि 29 फरवरी के बाद का दिन है, तो अब हमको लीप ईयर की कोई टेंशन लेनी नहीं है। तो उनने सीधी सी बात है कि उनने आपको बता दिया कि 5 मार्च को कौन सा दिन था, आपका ट्यूसडे था, और उनने आपसे पूछा है कि 5 नवंबर को कौन सा दिन था। अब देखिए सीधी सी बात समझिएगा, हमको क्या करना है, हमको मार्च से नवंबर में जाना है। तो चलिए मार्च से नवंबर में जाते हैं, जितने भी मंथ पढ़ेंगे हमको उनको देखना है। तो चलिए मार्च से नवंबर में गए, सबसे पहले आया मार्च, फिर आ जाएगा आपका अप्रैल, फिर आ जाएगा आपका मई, फिर हो जाएगा आपका जून, फिर हो जाएगा आपका उसके बाद जुलाई, फिर हो जाएगा अगस्त, फिर हो जाएगा आपका सितंबर और फिर अक्टूबर और फिर नवंबर। अब देखिए मार्च में होते हैं टोटल 31 डेज, जिसमें से 5 मार्च 5 मार्च तक के दिन तो हो गए, मतलब 31 दिन थे, 5 दिन हो गए, तो मार्च के कितने दिन क्रॉस किए हमने, 26। अब देखिए हमको केवल ऑड डेज देखने हैं, हमको हफ्ते तो देखने नहीं है। अब 26 दिन को यदि मैं हफ्ते में कन्वर्ट करूं तो सा-, एक हफ्ते में 7 दिन होते हैं, 7 से डिवाइड किया, 7 तिया 21, रिमाइंडर कितना बचा 5, मतलब 26 दिन का मतलब 3 हफ्ते और 5 दिन। अब हमको तो केवल ऑड डेज लेना है, हमको पूरे हफ्ते हफ्ते तो लेना नहीं है, क्योंकि यहाँ पे केवल उन्होंने हमसे ये पूछा कि कौन सा दिन था और हमको दिन निकालने के लिए हमेशा ऑड डे की ज़रूरत पड़ेगी। तो यहाँ पे सीधी सी बात है, 26 दिन यानी कि चा-, 3 हफ्ते और 5 दिन। अब यहाँ पे हमको केवल 5 ऑड डेज हैं, तो ये हमने लिख दिए 5 ऑड डेज। अब अप्रैल में आते हैं, अप्रैल में टोटल कितने दिन होते हैं, 30। अब 30 को 7 से डिवाइड करेंगे, 7 चौक के 28, 4 हफ्ते और 2 दिन। अब 4 हफ्ते तो 4 बार रिपीट हो गया, 2 दिन और, तो ये हो गए 2 दिन। मई में 31 दिन होते हैं, 7 से डिवाइड करेंगे, 7 चौक के 28, 4 हफ्ते और 3 दिन। अब हमको केवल ऑड डे लेने हैं, तो मई के 3 ऑड डे। जून की बात करें, जून में 30 दिन। अब 30 दिन में आपको भी पता है कि 2 ऑड डे होते हैं, तो यहाँ पे 2 ऑड डे। जुलाई में 31 दिन, 3 ऑड डे। अगस्त में 31 दिन, 3 ऑड डे। सितंबर में आपके कितने दिन होते हैं, 30। अब यहाँ पे 2 ऑड डे हो गए। अक्टूबर में 31 दिन, 3 ऑड डे हो गए। अब नवंबर में हमको 5 नवंबर तक जाना है, तो ये ले लिया हमने 5 नवंबर तक के 5 दिन। अब इसको यहाँ पे हम देखते हैं तो सीधी सी बात है, टोटल डेज को काउंट करें कि कितने ऑड डेज हो गए, 5 और 2 7 और 3 कितना हो जाएगा आपका 10 और 2 12, 12 3 15, 15 3 18 और 2 20, 20 और 3 23 और 5 28, मतलब कि ये 28 दिन। अब 7 से डिवाइड किया तो पूरा पूरा हो गया, रिमाइंडर कितना बचा 0। अब रिमाइंडर 0 मतलब कि एक भी ऑड डे एक्स्ट्रा नहीं है, तो सीधी सी बात है कि सेम टू सेम डे होगा यहाँ पे। तो 5 मार्च को ट्यूसडे था, तो 5 नवंबर को भी कौन सा दिन हो जाएगा आपका ट्यूसडे। इसका कॉन्सेप्ट मैंने पार्ट 1 में बहुत अच्छे से समझाया था, तो आई होप सभी को क्लियर हो गया होगा। इसको मैंने और थोड़ा सा इजी कर दिया।
चलिए क्वेश्चन नंबर टेन को देखते हैं कि इसमें क्या है हमारा क्वेश्चन। यदि 26 जनवरी 1996 से 15 मई 1996 तक दोनों दिन यदि शामिल होते हैं तो कितने दिन होंगे? यानी कि 1996 क्या हो गया, आप सबसे पहले तो ध्यान से देख लें, ये क्या है आपका लीप ईयर है, तो ये चीज़ याद रखिएगा। 96 लीप ईयर है तो इसमें फरवरी जो होगी वो 29 दिन की पड़ेगी। अब यहाँ पे हम देखें तो हमको क्या करना है कि यहाँ पे 26 जनवरी से क्या करना है हमको 15 मई तक, ठीक, हमको यहाँ पे 26 जनवरी से 15 मई तक टोटल कितने दिन पड़ेंगे ये निकालना है। और यहाँ पे उनने बोला है कि दोनों दिन को हमको शामिल भी करना है। चलिए तो अब यहाँ पे हम जनवरी से मई तक के महीने में जाएंगे, मतलब कि जिन जिन महीने में जा रहे हैं तो सबसे पहले हम उनको लिख लेते हैं। ये हो गया जनवरी, उसके बाद ये हो गया आपका फरवरी, फिर हो जाएगा मार्च, फिर हो जाएगा अप्रैल और फिर क्या हो जाएगा मई। अब यहाँ पे हम देखें तो देखिए जनवरी में होते हैं टोटल 31 दिन, यानी 26 तारीख के बाद टोटल कितने दिन और पड़ेंगे, 31 में से 26 गया, 5 दिन वो, और 26 तारीख भी इंक्लूड करनी है यानी कि 6 दिन, यानी जनवरी के हमने टोटल कितने दिन ले लिए, 6। आई होप आपको क्लियर हुआ होगा कि क्या किया मैंने। जनवरी में टोटल 31 दिन है, 26 जनवरी के बाद 31 में से 26 गया, 5 दिन पड़ेंगे, 26 जनवरी भी काउंट करनी है, एक दिन वो, यानी जनवरी के हमें टोटल 6 दिन लेने हैं। अब लीप ईयर है चूंकि, तो फरवरी जो होगी वो 29 दिन की होगी, तो ये हो गई फरवरी 29 डेज की, मार्च 31 डेज का होता है, अप्रैल होता है 30 डेज का, और यहाँ पे मई की जाना है 15 तारीख तक, मतलब टोटल मई की 15 तारीख यानी कि 15 दिन लेने हैं। तो अब यहाँ पे चलिए हम इसको टोटल काउंट करते हैं कि टोटल कितने दिन पड़ेंगे। तो यहाँ पे 6 और 6 और 29 35, 35 और 31 66, 66 और 30 96 और 15 कितना हो जाएगा आपका 111। तो हमारे इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा 111 यानी कि 111। तो आई होप आपको ये क्लियर हो गया होगा कि मैंने इसमें आपको क्या समझाया। अब आते हैं क्वेश्चन नंबर 11 पे, तो देखते हैं कि क्या है। या यदि कल से पहले का दिन शनिवार था, मतलब कल से पहले का दिन यानी कि दो दिन पहले, दो दिन पहले शनिवार था, तो आज दो दिन बढ़ा दो, सैटरडे से दो दिन बढ़ाएंगे तो संडे और मंडे, मतलब कि आज जो डे है ये क्या है आपका मंडे है, ठीक, आज मंडे है। तो अब उनने बोला कि परसों किस दिन पड़ेगा, यानी कि मंडे से दो, आज से दो दिन बाद कौन सा दिन होगा, आज से दो दिन बाद, तो मंडे से दो दिन बाद ट्यूसडे और फिर क्या हो जाएगा वेडनेसडे। तो हमारे इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा वेडनेसडे। दो दिन बाद आ तो परसों किस दिन पड़ेगा, तो हमारा आंसर हो जाएगा वेडनेसडे। आई होप आपको क्लियर हो गया होगा कि मैंने इसमें क्या समझाया था।
अब आते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व पे, इसको देखते हैं। यदि महीने का सातवां दिन शुक्रवार की तुलना में तीन दिन पहले है तो महीने की उन्नीसवें दिन क्या होगा? अब देखिए, एक महीना है उसका सातवां दिन, अब महीने का सातवां दिन यानी कि महीने की सात तारीख, महीने की जो सात तारीख है वो शुक्रवार की तुलना में तीन दिन पहले, यानी शुक्रवार से तीन दिन पहले। अब शुक्रवार से तीन दिन पहले यानी कि तीन दिन पीछे जाए शुक्रवार से तो हो जाएगा गुरुवार, और फिर हो जाएगा आपका बुधवार, और फिर हो जाएगा मंगलवार। यानी कि महीने की सात तारीख को मंगलवार पड़ा भाई, ठीक, महीने की सात तारीख को मंगलवार पड़ा। तो अब उनने बोला कि उस महीने के उन्नीसवें दिन क्या होगा? उन्नीसवें दिन यानी कि महीने की उन्नीस तारीख को कौन सा दिन पड़ेगा? अब सीधी सी बात है, हम सात तारीख से उन्नीस तारीख में जाएंगे, मतलब हमें इनके बीच में टोटल कितने दिन पढ़ाने होंगे? उन्नीस में से सात गया, इनके बीच में टोटल कितने दिन पड़े, पड़ेंगे भाई? बारह दिन। तो बारह दिन पढ़ रहे हैं। अब सीधी सी बात है, मैंने आपको बताया कि कैलेंडर में आपको केवल रिमाइंडर देखना है, तो यहाँ पे सीधी सी बात है, एक हफ्ते में सात दिन होते हैं, सात से डिवाइड किया, बारह को सात से डिवाइड किया तो जो रिमाइंडर बचेगा वो कितना बचेगा आपका पाँच। अब मतलब सीधी सी बात है, हम मतलब कि आगे टाइम पे जा रहे हैं तो हम पाँच दिन मंगलवार से बढ़ा देते हैं, मंगलवार से पाँच दिन बढ़ा दें तो बुधवार, गुरुवार, शुक्रवार, शनिवार और रविवार। तो हमारे इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा रविवार। I hope आपको बहुत बढ़िया तरीके से क्लियर हो गया होगा कि मैंने क्या बताया था। अब आते हैं क्वेश्चन नंबर तेरह पे। तो क्वेश्चन नंबर तेरह को देखते हैं। यदि वर्ष का पहला दिन लीप के अलावा, लीप के अलावा मतलब कि यहाँ पे बात हो रही है वर्ष जो है वो सिंपल ईयर है, साधारण वर्ष है। यदि वर्ष का पहला दिन शुक्रवार था तो उस वर्ष का अंतिम दिन कितना होगा? अब मैंने आपको बताया है कि यदि हम बात करते हैं सिंपल ईयर, तो सिंपल ईयर में साल का फर्स्ट डे और लास्ट डे दोनों क्या होते हैं? सेम। वहीं यदि मैं बात करता हूं लीप ईयर की, तो लीप ईयर में साल के फर्स्ट डे और लास्ट डे में क्या रिलेशन होता है कि जो लास्ट डे होता है वो फर्स्ट डे से एक ज़्यादा होता है। क्यों होता है? क्योंकि उनतीस फरवरी पड़ती है, एक दिन एक्स्ट्रा पड़ता है। मतलब सिंपल, सिंपल ईयर में साल का पहला और आखिरी दिन सेम होता है। अब यहाँ पे साल का पहला दिन शुक्रवार है तो आखिरी दिन भी शुक्रवार होगा, तो हमारे इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा शुक्रवार। यदि किसी लीप ईयर की बात करें, लीप ईयर में यदि साल का पहला दिन सपोज मान लीजिए कि आप मंगलवार है, तो उसका आखिरी दिन मंगलवार से एक दिन ज्यादा यानी क्या हो जाएगा? बुधवार। तो याद रखिएगा सिंपल ईयर में आखिरी दिन के लिए सेम रहेगा और लीप ईयर में एक दिन बढ़ाना है। अब आते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्टीन पे। तो क्वेश्चन नंबर फोर्टीन को देखते हैं कि क्या है भाई। तो यदि आज बुधवार है तो चौरानवे दिन बाद क्या होगा? अब देखिए चौरानवे दिन बाद, अब चौरानवे दिन बाद मतलब कि एक हफ्ते में कितने दिन होते हैं भाई? सात, सात से डिवाइड किया तो ये जाएगा आपका तेरह बार, तेरह सत्ते इक्यानवे, रिमाइंडर कितना बचेगा? तीन।
आपका चौरानबे दिन दिन जो हो गए ये हो गए तेरह हफ्ते और तीन दिन, ठीक, तेरह हफ्ते और तीन दिन, मतलब सीधी सी बात है तीन दिन बाद, तीन दिन जब हम बढ़ाते हैं तो कौन सा दिन पड़ेगा। अब सीधी सी बात है आज बुधवार है, इसके तीन दिन बाद जो दिन पड़ेगा वो कौन सा होगा। अब देखिए बुधवार से तीन दिन बाद तो ये हो जाएगा आपका गुरुवार, शुक्रवार, शनिवार, तो ये हो गए तीन दिन। और इन तीन दिन के बाद जो दिन पड़ेगा वो क्या हो जाएगा हमारा रविवार। तो I hope आपको क्लियर हो गया होगा कि यहाँ पे मैंने आपको क्या समझाया। अब आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर 15 पे, और क्वेश्चन नंबर 15 को देखते हैं कि क्या है। शनिवार को गणतंत्र दिवस की छुट्टी है। अब आपको भी पता है गणतंत्र दिवस यानी कि रिपब्लिक डे कब पड़ा, कब पड़ता है आपका 26 जैन। तो यहाँ पे बात हो रही है 26 जनवरी की। तो शनिवार को गणतंत्र दिवस की छुट्टी है, यानी कि जो 26 जनवरी है इस दिन कौन सा दिन है आपका भाई, सैटरडे है, ठीक है। तो अब आपको उसने बोला है कि अगले महीने की 14 तारीख को फिर से शिवरात्रि है। अब देखिए 26 जनवरी का अगला महीना, अगला महीना मतलब क्या हो जाएगा आपका 26 महीने का अगला महीना, 26 जनवरी का अगला महीना, जनवरी का अगला महीना यानी फरवरी, यानी कि सीधी सी बात है कि 14 फरवरी को शिवरात्रि है, ठीक है। तो उस, उस दिन कौन सा दिन पड़ेगा ये आपसे पूछ रहा है वो। चलिए देख लेते हैं, बिल्कुल सिंपल सा क्वेश्चन है। हमको जनवरी से फरवरी में जाना है। अब यहाँ पे सीधी सी बात करें मतलब कि हमको यहाँ पे टोटल दो महीने लेने हैं, एक लेना है जनवरी और एक लेना है फरवरी। अब यदि मैं बात करता हूं जनवरी, तो जनवरी में टोटल 31 दिन होते हैं, 26 तारीख के बाद टोटल कितने दिन पड़ेंगे, 31 में से 26 गया तो जनवरी में कितने दिन पड़ेंगे, 5 एक्स्ट्रा जो हमको चाहिए। अब फरवरी में हमको जाना है 14 तारीख तक, 14 तारीख तक मतलब टोटल कितने दिन हो गए, 14। अब यहाँ पे देखें तो इन दोनों तारीखों के बीच में 14 और 5 टोटल 19 दिन पड़ेंगे। अब 19 को 7 से डिवाइड किया तो हमारा रिमाइंडर कितना बचेगा भाई, हमारा रिमाइंडर बचेगा 19 को 7 से डिवाइड किया, 7 दूनी 14, रिमाइंडर कितना बचेगा 5। अब रिमाइंडर बचेगा 5, मतलब सीधी सी बात है सैटरडे से 5 दिन बढ़ा दें तो सैटरडे शनिवार से 5 दिन बढ़ाएं तो रविवार, सोमवार, मंगलवार, बुधवार और गुरुवार। मतलब सीधी सी बात है कि यहाँ पे जो शिवरात्रि पड़ेगी 14 तारीख को वो किस दिन पड़ेगी, गुरुवार पड़ेगी। तो I hope आपको ये क्वेश्चन बहुत बढ़िया तरीके से समझ में आ गए होंगे और आपको इसमें कोई भी प्रॉब्लम अब नहीं होगी। चलिए क्वेश्चन नंबर 16 को देखते हैं कि इसमें क्या दिया है। 1 फरवरी 1996 को बुधवार है तो 1 मार्च 3 मार्च 1996 को कौन सा दिन होगा। मतलब जो ईयर है हमारा 1996 है, इस पे आपको उसने बता दिया कि 1 फरवरी को जो दिन है वो क्या है आपका वेडनेसडे है। एक फरवरी को जो दिन है वेडनेसडे है, और उनने आपसे पूछा कि तीन मार्च को कौन सा दिन होगा। अब सीधी बात समझें यहाँ पे हम, तो यहाँ पे हमको फरवरी से मार्च पे जाना है, मतलब टोटल हमको केवल दो महीने लेने हैं। ये ले लिया हमने फरवरी और उसके बाद ले लिया हमने मार्च। अब यदि हम बात करें तो 1996 जो है लीप ईयर है, और लीप ईयर में फरवरी जो होती है टोटल कितने दिन की होती है, 29। अब एक फरवरी के बाद 29 फेब तक जाने के लिए टोटल कितने दिन होंगे, 29 माइनस वन, यानी कि फरवरी के कितने दिन क्रॉस करने हमको 28, और मार्च के हमको तीस तीन तारीख तक जाना है, मतलब कि मार्च के टोटल कितने दिन लेने हैं तीन। अब सीधी सी बात है 28 को 7 से डिवाइड करेंगे तो रिमाइंडर कितना बचेगा 0 और डे 0 और ये तीन, मतलब कि सीधी सी बात है टोटल ऑड डेज जो पड़ेंगे वो कितने पड़ेंगे, तीन पड़ेंगे। मतलब सीधी सी बात है कि वेडनेसडे से आप तीन दिन बढ़ा दें तो वेडनेसडे से तीन दिन बढ़ाएंगे तो थर्सडे, फ्राइडे और सैटरडे, मतलब कि हमारे इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा कि तीन मार्च को सैटरडे होगा और option number A. I hope आपको अच्छे से क्लियर हो गया होगा कि मैंने क्या बताया। अब आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर 17 पे, देखते हैं कि क्या है। एक्स का जन्म 6 मार्च उन्नीस सौ तिरानवे, 1993 को हुआ था। उसी वर्ष शुक्रवार को स्वतंत्रता दिवस मनाया गया, यानी कि स्वतंत्रता दिवस यानी कि आप याद रखिएगा इंडिपेंडेंस डे मनाया गया। एक्स का जन्म किस दिन हुआ था ये आपसे वो पूछ रहा है। मतलब देखिए एक्स का जो जन्म हुआ है वो हुआ है आपका 6 मार्च 1993। एक्स का जो जन्म हुआ है वो हुआ है आपका 6 मार्च 1993 के दिन, ठीक। एक्स का जन्म जो हुआ है वो हुआ है 6 मार्च के दिन, और आपको ने बताया है कि उसी वर्ष शुक्र, शुक्रवार को स्वतंत्रता दिवस मनाया गया। अब जो इंडिपेंडेंस डे मतलब कि 15 अगस्त के दिन जो डे मनाया गया है वो कौन सा मनाया गया है भाई, किस दिन मनाया गया है ये स्वतंत्रता दिवस, फ्राइडे के दिन, ठीक है। तो अब आपको उनने बोला है कि एक्स का जन्म किस दिन हुआ। अब देखिए आप मार्च से कहाँ जा रहे हैं, अगस्त में जा रहे हैं, मार्च से अगस्त में जा रहे हैं। तो चलिए भाई हम देख लेते हैं, सबसे पहले मार्च, फिर हो जाएगा आपका अप्रैल, फिर हो जाएगा मई, उसके बाद हो जाएगा जून, उसके बाद हो जाएगा आपका जुलाई, ठीक है भाई, उसके बाद हो जाएगा आपका अगस्त। तो ये हो गया। अब मार्च में टोटल 31 डेज होते हैं, जिसमें से 6 डेज हो गए, तो मार्च के टोटल कितने दिन क्रॉस करने हैं, 25। अब आपको मैंने बताया कि इसको आपको सीधे रिमाइंडर के थ्रू याद करना है, ऑड डेज आपको केवल करना है। 25 को 7 से डिवाइड करेंगे, 7 तिया 21, तो ऑड डे कितने पड़ेंगे आपके टोटल 4। तो सीधी सी बात है मार्च के टोटल 4 ऑड डेज हो गए। अब अप्रैल, अप्रैल में 30 दिन होते हैं, सात चौके अट्ठाईस, रिमाइंडर 2, अप्रैल के 2 ऑड डे।
मई में 31 दिन है, सात चौके अट्ठाईस, तीन ऑड डे। जून में 30 दिन है तो सीधी सी बात है सात चौके अट्ठाईस, दो ऑड डे। मई में एक, जुलाई में 31 दिन है तो यहाँ पे तीन ऑड डे। और ये 15 अगस्त, 15 अगस्त यानी कि सीधी सी बात है कि यहाँ पे हम बात करें 15 अगस्त मतलब कि अगस्त के टोटल 15 दिन लेने हैं, तो ये हो गया आप 15 दिन यानी कि 15 दिन को 7 से डिवाइड करेंगे तो सात दूनी चौदह, तो अगस्त के कितना ऑड डे हो गया आपका एक। अब सीधे इसको सॉल्व करते हैं चलिए, तो यहाँ पे देखिए आप चार और दो, चार और दो कितना हो जाएगा आपका छः, छः और तीन कितना हो जाएगा नौ, नौ और दो ग्यारह और तीन चौदह और एक पंद्रह। अब पंद्रह को आप सात से डिवाइड करेंगे तो जो रिमाइंडर आएगा वो कितना आएगा एक, मतलब कि एक ऑड डे। अब देखिए छः मार्च से हम फ्राइड छः मार्च से पंद्रह अगस्त तक जा रहे हैं तो एक ऑड डे आपका बढ़ रहा है। अब जब जा रहे हैं तो एक ऑड डे बढ़ेगा, तो जब लौटेंगे हम तो एक ऑड डे क्या हो जाएगा कम, मतलब फ्राइडे से एक दिन पीछे। अब फ्राइडे से एक दिन पीछे तो क्या हो जाएगा आपका थर्सडे, तो आंसर होगा आपका गुरुवार। मैंने आपको क्या बताया कि आपको यदि टाइम बढ़ाना है तो ऑड डे को आपको प्लस करना है, और यदि आपको टाइम कम करना है तो ऑड डे को क्या करना है माइनस। अब देखिए आप, आप मार्च से आप अगस्त में गए, 6 मार्च से 15 अगस्त में गए, तो सीधी सी बात है एक ऑड डे बढ़ा। अब आपको यहाँ पे 15 अगस्त का दिन दिया हुआ है, 6 मार्च का निकालना है, तो अब यहाँ 15 अगस्त से 6 मार्च की ओर आएंगे तो एक ऑड डे कम होगा, तो फ्राइडे से एक दिन कम, यानी कि आंसर क्या हो जाएगा आपका थर्सडे, यानी कि गुरुवार। I hope ये बहुत बढ़िया क्वेश्चन था, आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। अब आते हैं क्वेश्चन नंबर 18 पे। यदि महीने का दूसरा दिन शुक्रवार है, अब महीने का दूसरा दिन शुक्रवार है मतलब कि सीधी सी बात है कि किसी महीने की जो 2 तारीख है उस दिन क्या पड़ा है आपका शुक्रवार पड़ा, यानी कि फ्राइडे पड़ा। ठीक है भाई, अब किसी महीने की 2 तारीख को शुक्रवार यानी फ्राइडे पड़ा तो अगले महीने की आखिरी तारीख को कौन सा दिन होगा जिसमें 31 दिन है, मतलब कि अगले महीने जो नेक्स्ट मंथ है उसकी 31 तारीख को कौन सा दिन होगा, ये आपसे उसने पूछा। ठीक है भाई, कि अगले महीने की, अगले महीने की 31 तारीख को कौन सा दिन होगा आपसे उसने ये पूछा। अब सीधी बात देखिए, इस महीने की 2 तारीख को फ्राइडे है हम मानते हैं। अब ये जो महीना है ये आपका 28 दिन का है, या फिर ये महीना 29 दिन का है, या फिर ये महीना 30 दिन का है, या फिर 31 दिन का है। ये जो पहला वाला महीना है ये कितने दिन का है, हमको यह क्वेश्चन में गिवन है या फिर हमको ये पता है कि ये कौन सा महीना है, ऐसा हमको कुछ भी नहीं पता। अब हमको कुछ भी नहीं पता है तो हम कैसे इसको सॉल्व कर पाएंगे। तो इस क्वेश्चन के लिए डेटा अपर्याप्त है, डेटा इनसफिशिएंट, तो हमारे इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा option number D. I hope ये आपको अच्छे से क्लियर हो गया होगा।
अब आते हैं क्वेश्चन नंबर 19 पे, तो इसको देखते हैं कि क्या है। 18 फरवरी 1997 मंगलवार को पड़ता है, तो 18 फरवरी 2000 को क्या दिन होगा? अब देखिए आप, सीधी सी बात है, 18 फेब 1997 इस दिन आपको कौन सा दिन बताया है? ट्यूसडे बताया, और आपको उनने बोला है कि 18 फेब 2000 इस दिन कौन सा दिन होगा। अब देखिए 97 से 2000, तीन स-, 2000, तीन साल बढ़े तो तीन दिन एक्स्ट्रा हमने ले लिए। अब देखिए 2000 लीप ईयर है मानते हैं, लेकिन मैंने आपको बताया आपको लीप ईयर का एक्स्ट्रा डे तब काउंट करना है जब आप 29 फरवरी उसकी क्रॉस करते हो। लेकिन यहाँ पे क्या इन दोनों के बीच में 29 फरवरी 2000 पड़ेगा क्या? नहीं, 29 फरवरी 2000 तो बाद में पड़ेगा। अब बाद में पड़ेगा, 18 फरवरी 2000 के बाद 29 फरवरी 2000 पड़ेगा। अब ये दिन बाद में पड़ रहा है तो क्या मैं इसका एक्स्ट्रा दिन काउंट करूंगा? नहीं करूंगा। याद रखिएगा लीप ईयर में आपको एक दिन एक्स्ट्रा तभी काउंट करना है जब आप 29 फरवरी को क्रॉस करें, या तो टाइम बढ़ाकर या फिर घटाकर, लेकिन 29 फरवरी को आपको क्रॉस करना है तब आपको उस एक दिन को काउंट करना है। तो सीधी सी बात है, यहाँ पे 3 दिन बस बढ़ेंगे तो 3 दिन बढ़ेंगे, तो सीधी सी बात है ट्यूसडे से 3 दिन बढ़ा दें तो ट्यूसडे से 3 दिन बढ़ाए, वेडनेसडे, थर्सडे और फ्राइडे, मतलब कि यहाँ पे हमारे इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा Friday, option number D. I hope आपको ये समझ में आ गया होगा। अब आते हैं क्वेश्चन नंबर 20 पे, देखते हैं कि क्या दिया है इसमें। यदि कल के बाद का दिन यानी परसों, आने वाला परसों शनिवार है, अब आने वाला परसों शनिवार है यानी कि 2 दिन बाद शनिवार है, तो आज 2 दिन शनिवार से 2 दिन पीछे यानी कि आज क्या है भाई, गुरुवार है। अब आज गुरुवार है तो उनने क्या पूछा, कल से 3 दिन पहले क्या था। अब देखिए ये जो कल बोला है उनने, ये आने वाला कल है कि बीता हुआ कल है ये अपने को नहीं पता, लेकिन आप देखें तो यहाँ पे कौन सा दिन था। अब था मतलब कि वो पास्ट के बारे में बात कर रहा है, पास्ट के बारे में बात कर रहा है, इसलिए हम यहाँ पे इसको बीता कल मानेंगे। तो I hope आपको क्लियर हो गया होगा कि यहाँ पे क्या बताया। तो अब देखिए बीते हुए कल से 3 दिन पहले, बीते हुए कल से 3 दिन पहले मतलब कि बीता हुआ कल एक दिन और 3 दिन और, यानी कि 4 दिन पहले कौन सा दिन था। अब सीधी सी बात है आज से 4 दिन पहले कौन सा दिन था, तो गुरुवार से 4 दिन पहले, गुरुवार से 4 दिन पहले मतलब पीछे जाएं तो बुधवार, फिर मंगलवार, फिर सोमवार और फिर क्या हो जाएगा आपका रविवार। तो चौथा दिन हो जाएगा आपका रविवार, 4 दिन पहले। तो सीधी सी बात है हमारे इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा रविवार। I hope आपको ये क्वेश्चन बहुत बढ़िया तरीके से समझ में आ गया होगा। तो ये हमने कैलेंडर के टोटल 20 क्वेश्चंस को किया है पार्ट वन में। आई होप आपको सभी के सभी 20 क्वेश्चन बहुत बढ़िया तरीके से समझ में आ गए होंगे और अगले पार्ट में हम इसके और बहुत बढ़िया बढ़िया और थोड़ी से अब टफ क्वेश्चंस को और करेंगे जिसमें आपको और अच्छा लगेगा। सभी लोगों से आशा करता हूं कि आप ये 20 क्वेश्चंस को अच्छे से सॉल्व करेंगे। यदि आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें और अपने दोस्तों तक इसे शेयर करना ना भूलें ताकि हमारी मेहनत और हम इसको अच्छे से कर पाएँ। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।